व्लुटल आज हम बात करेंगे इस बॉटल के बारे में आपको अपनी लास्ट वीडियो में बताए था कि इस ब्लुका एंदर कि इस तरह के दिखते हैं वह सारी दीटेल जो है मैं आपको बताऊँ गा अगर आपने इस ते पहला या बाला वीडियो नहीं देखाया तो डिस्क्रिप्शिन यूटका लिंकया आप इस वीडियो को देख सकते हैं अधर्वाइज आई प्राइब बटन पर क्लिक करके भी उस वीडियो को देख सकते हैं तो चलिए इस बॉटल को जो है खोल करके देखते हैं इसके अंदर किस तरह के कैपसुल होते हैं किस तरह के नहीं होते हैं और इसके अलावा भी आपका कोई और सवाल रहा जाए तो आप मुझे कमेंट जैसा कि देख सकते हैं पूरी बॉटल आ हमारे पास प्रॉपर तरीके से सील है ौई प्लास्टिक कर और देख करते हैं अब यह देखे कि इसकी जो दूसरी packaging है वो bottle की इस बोटल के अंदर तरीके से आपकी जो जिससे दवाईयां जो हैं वो खराब नहीं होती है तो यह सील आपके प्रॉडक्क के उपर जरूर होगी तो अब इसको हटाने वाले अब इस सील को मैं अठा दिया है अब यह बॉटल लेख सकते हैं और इजनल हैमर ऑफ फोर की जो क्याप्सुल है पर और जो श आप कुसर कर देहां है है तो देख सकते हैं इसके अंदर बहुत सारा अन्हयार काटन डला हुए और जैसा और इसके लावा यह सिलिकॉन जयल है जैसा अमने ह Χांट्रे था आलवण झॉल। जो मेडिशन होती है उनके अंदर सीलिंग वगरा ना जाया उसके लिए सिलिकॉन डाला जाता है तो यह प्रोडक्त की सेफटी के लिए एक तरह से देखा जाए तो अब बात यह कि हमारी जो बॉटल है उसके अंदर कैपसुल कितने होते हैं जो औरिजिनल बॉटल होती है उस कि अब यह आप देख सकते हैं यह 20 कैपसुल है जिनके मैंने दो दो के सेट बना दी है एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नो दस तो दस इंटू मतब यह टोटल बीस कैपसुल है कुल मिलाकर बात यह अब वहीं बात करते हैं जो आप पॉन वेबसाइट से आप जो प्र खरीदते हैं उसको उसके मैं कैपसुल दिखाता हूं आपको किस तरह के दिखते हैं वह किस तरह के प्रॉडक्ट के अंदर जो कैपसुल होते हैं वह मिलते हैं आभी हम उसको भी दिखाएंगे आपको कि तो चलिए उसको दिखते हैं इसको मैं साइड कर देता हूं तो यह एक बॉटल है जो आप पॉन वेपसाइट से खरीदते हैं तो उसके अंदर किस तरह के कैपसुल दिखते हैं वो मैं आपको अभी ओपन करके दिखाने वाला हूं तो सबसे पहले आप यह चीज़ देख लेजिए इसके जो लेबल है उसके अंदर बहुत सारी कमिया है जो आपको शायद अगर ठीक से देखो तो आपको समझ में आएंगी तो अभी हम इसके खोलते हैं बोटल को और देखते हैं किस तरह की कैपसुल इसके अंदर हमारी जो इसके अंदर भी उन्होंने सिलिकॉन डाला हुआ है कैपसुल की से अब यह देख सकते हैं यह वाली जो बॉटल के अंदर से कैपसुल निकले हैं वह एक तरह के से यह फेक प्रॉडक्ट है यह हैमर अफ तौर की जो फेक बॉटल है जो पॉन वेबसाइट के ऊपर मिलती है जो आप और करते हैं और उसके बाद दस यह सावाल आपके दिमाग में आते हैं कि कौन सी औरिजनल है और कौन सी फेक है यह बहुत सारे लोगों को समझ में नहीं आता वह भी सिर्फ इसलिए क्योंकि वाइट बॉटल आप खरीद रहे हैं उसके अंदर आप से उसके अंदर आप मैं आपको ओरिजनल दिखाता हम ओरिजनल हैमर अफ फोर दिखता कैसा है अब दोनों में डिफ्रेंट जो है वो खुदी कर सकते हैं मेरे को आपको बताने की जरूद नहीं पते हैं और यह जो औरिजनल बॉटल है वो कुछ इस तरह की दिखती है ठीक है तो आप और नहीं है या फिर हमारे पास जो कैप्सुल आ रहा है वो किस तरह का रहा है तो जो पारीजनल बॉटल है उसके इंदर यह वाले कैप्सुल निकले जैसे मैंने अभी आपको अन्बॉक्स करके दिखाया है यह देख सकते हैं ठीक है और वहीं यह ट्रांस्परेट कैप्सुल जो यह फेक बॉटल के अंदर से निकला एंधर से क्याप्सुल निकला है गांमें पूरी तरीके से आपका है मैं इस बारे में कुछ नहीं कहूंगा मैंने आपको दोनों का अन्बॉक्स करके दिखा दिया इसकी एक बॉटल और है यह वाली कि यह दो तरह की बॉटले हैं जो तो शेक पॉण वेबसाइड निलती हैं जितनी पॉण वेबसाइड उनकी ऑपर यह बॉटल मिलती और उनके इंदर इस तरह के कैपसुल निकलते है ठीक है और इजिनल बॉटल जो है वह कुछ इस तरह की है तो आप जड़ा भी मेजर सा मतलब डिफेक्ट है इस बॉटल में कि आप यह देख सकते हैं यह बॉटल लगी फेक रही है इसमें कुछ डीटैल वगएरा शो करी नहीं रही है अब बात इस बॉटल को कैसे खरीदा जाए हम लोगों को कैसे पता से लिए कि हैं से खरीदने के लिए मैं आपके कर रहा हैं वो मुझे आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं हम उनको अभी कोशिश करेंगे मैं आपको आपके सारे सवालों के जवाब दोंगा और इसी के साथ मिलते हैं फिर अगली वीडियो में उसके अंदर मैं आपको यह बता हुआ कि ऑरिजनल हैमर ओफ तो को कहां से खर